Hi everyone, welcome to my channel. अगर चाय के साथ कुछ नमकीन खाने का शौक़ रखते हैं तो ये रेसिपी ज़रूर देखिए। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रंची और बहुत ही चटपटा बनकर तैयार होता है और बनाना बहुत ही आसान है। बहुत कम खर्च में ये बनकर रेडी हो जाता है। इसके लिए मैं यहाँ पर रॉ मूंगफली पाँच सौ ग्राम ली हूँ। पाँच सौ ग्राम आप मूंगफली ले लें या जितनी क्वांटिटी में बनाना है उतना आप ले सकते हैं। पानी डालें, पानी डालकर अच्छे से इसको हल्के हाथों से धो लें। धोने के बाद एक स्टेनर लेना है, स्टेनर में आप छान लें। छान कर सारा पानी को निकाल लेना है। जब एक मिनट ऐसे ही रखें, जब पानी जब सारा निकल जाए तो मिक्सिंग बाउल में उसको डाल देना है। यहाँ पर देखिए मैं मिक्सिंग बाउल में डाल दी हूँ। अब इसमें सबसे पहले आप नमक डालें, स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर उसके बाद एक कप मैं यहाँ पर बारीक वाला बेसन ली हूँ, उसको आपको डालना है। उसके बाद आप बेसन जितना लिए हैं उससे आधा का आधा लें चावल का आटा। चावल का आटा डालने से बहुत ही क्रिस्पी बनेगा ये। एक चम्मच मैं यहाँ पे आमचूर पाउडर डाल रही हूँ, एक चम्मच लाल मिर्च डाल रही हूँ। लाल मिर्च अपने कम ज़्यादा टेस्ट के अनुसार कर सकते हैं, मगर थोड़ा सा चटपटा बनाना है तो लाल मिर्च डालना ज़रूरी है। हल्दी डालें एक चम्मच, आधा चम्मच काली मिर्च डालें, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालें, थोड़ा सा हींग मैं डाल रही हूँ ताकि बहुत ही अच्छे खुशबू भी आए और बहुत ही अच्छा ये चटपटा बनता भी है। कलर के लिए मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। अब इसे आप डालकर धीरे धीरे हाथों से इसको मिक्स करना शुरू करें। मिक्स करेंगे, एक लेयर इस पर लिपटता जाएगा। और मैं कलर के लिए थोड़ा सा रेड बने इसके लिए फूड कलर मैं मेरे पास था तो मैं हल्का सा डाल रही हूँ। और उसके साथ साथ में मैं नींबू का रस डाल रही हूँ, क्योंकि नींबू का रस और बेकिंग सोडा दोनों एक साथ डालिएगा, क्योंकि बेकिंग सोडा जब खट्टा में डालते हैं ना तो अच्छे से एक्टिवेट होता है। हल्का सा पानी डालते हुए अब इसको हल्के हल्के हाथों से मिक्स करें, ज़्यादा हड़बड़ा कर नहीं करना है क्योंकि इसमें लेयर आपको लगाना है एक अच्छे से। तो हल्के हल्के हाथों से करेंगे और ज़्यादा उसको रगड़ना नहीं है। या तो आप टॉस कर लें मिक्स करने के लिए या हल्के हाथों से करें। काला नमक मैं डाल रही हूँ, काला नमक ज़रूर डालिएगा। सारे घर में मसाले ये सब मिलते ही हैं और होते ही हैं, सबके घर में होता है किचन में। और ये सारे मसाले डालने से बहुत ही चटपटा ये बनकर रेडी हो जाता है। अगर ड्राई लगता है तो थोड़ा सा पानी और डालें और अच्छे से उसको तैयार कर लें। यहाँ पर देखिए मैं तेल गरम होने के लिए रख दी हूँ। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आप गैस को लो मीडियम पे कर दीजिएगा। सबसे पहले मैं एक मूंगफली डालूंगी ताकि एकदम तेल अच्छे से गर्म भी हो जाए, एकदम बैलेंस में हो जाए। और उसके बाद थोड़ी देर उसको पकने देंगे क्योंकि मूंगफली पकने में टाइम लगाता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि मूंगफली थोड़ी देर आपको पकाना है अंदर तेल में। और उसको देखिए मैं धीरे धीरे डाल रही हूँ, आप एक एक बार चार चार पाँच पाँच करके भी डालेंगे। जैसे ही ये तेल में जाता है ये अलग अलग हो जाते हैं, आपस में चिपके नहीं रहते हैं।
और फिर आपको चला लेना है। एक मिनट आप छोड़ देंगे तेल में, जब वो अच्छे से सेटल हो जाए तब आप उसको चलाएंगे। उसके बाद दो मिनट और उसको पकाएं लो मीडियम पे, और जब ये पक जाएगा अपने आप आपको पता चल जाएगा, एकदम क्रंची दिखेगा आपको। और उसके बाद इसको निकालें और टिश्यू पेपर पर डालते जाएं ताकि एक्स्ट्रा ऑयल सारा निकल जाए। ऐसे ये ज़्यादा तेल उसमें लगता नहीं है और मूंगफली एकदम बहुत ही क्रंची बनकर रेडी हो जाता है। फिर मैं सेकंड बार डाल रही हूँ, तो वैसे ही आप फटाफट डालें और तेल जितना भरेंगे उतनी जल्दी ये छनकर रेडी हो जाता है। बनाना बहुत ही आसान है, कोई मेहनत नहीं है। एक बार बनाएंगे बहुत दिन चलता है और मार्केट में एक तो बहुत ज़्यादा महंगा भी होता है और पैकेट में बहुत कम भी रहता है, पैसा देने के बाद भी बहुत थोड़ा सा मिलता है। घर का बना हुआ चीज़ बहुत ही अलग होता है और अपने हिसाब से आदमी मसाला भी डालता है। तो यहाँ पर देखिए, जब गर्म हो एकदम तल के उसी समय आपको चाट मसाला अच्छे से डाल देना है। एक चम्मच भर के चाट मसाला डाल दीजिए और उसमें अच्छे से लिपट लें, एकदम टेस्ट भी कर लेंगे। अगर नमक भी कम होगा तो काला नमक आप इसके साथ डाल सकते हैं और चाट मसाला अच्छे से डालकर उसको मिक्स कर लें। मिक्स करके अब इसे आप एक मिक्सिंग बाउल में डाल रख के ठंडा कर लें। ठंडा होगा तभी आप कोई डब्बे में बंद करेंगे, गरम गरम में बिल्कुल नहीं बंद करना है। एकदम अच्छे से ठंडा हो जाए, एकदम क्रंची लगे, खाकर भी आप टेस्ट कर लें, एकदम ठंडा हो जाए तभी आप इसको एयर टाइट डब्बे में बंद करके आप महीना दो महीना तक रख सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैं कांच का एक जार में रख रही हूँ और बहुत दिन तक ये चलेगा। थोड़ा थोड़ा खाते हैं चटपटा सा। अगर मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक कर दे, शेयर कर दे अपने फैमिली एंड फ्रेंड में और सब।